स्टार्ट माननिय पिर्धन मंत्री जी अपने ब्यस्त समय में कुछ समय हमारे लिए निकाला इसके लिए हम आभारी हैं और अब मैं उनसे अनुरोध करूंगा कि इस सम्मेलन में आए हमारे साथियों तता अधिकारियों का मार्ग दर्शन करें ग्रह मंत्री जी के स्वागत बासड के बाद फिर्धन मंत्री स्री राजिब गांदी ने द्रण और विस्वास भरे सब्दों में सम्मेलन में उपश्तित अधिकारियों को संबोधित किया संचेप में उन्होंने कहा कि भारत में बहुत सी बासाइं बोली जाती हैं लेकिन हिंदी को सबसे ज़्यादा लोग समझते हैं और बोलते हैं इसलिए हिंदी को हमने राजबासा बनाने के लिए चुना हैं यही नहीं हिंदी का एक अपना इतियास भी है और हमारी यह कोसिस रहेगी कि देश में सब लोग हिंदी बोलने और समझने लगें इस दिसा में काफी काम भी हुआ है लेकिन जैसा कि अभी गिर्यमंत्री जी ने कहा है कि जिस गती से और जिस तेजी से काम होना चाहिए था सायद नहीं हो पाया है कल हमारा एक दूसरा सम्मेलन हुआ था उसमें भी कई मुद्दे उठाए गए थे एक मुद्दा जो सामने उभर कर आया वह यह था कि आज भी सरकार का काम उचित भासा में हिंदी में नहीं हो पा रहा है जबकि जो आंकडे पेस किये गए थे उसके हिसाब से किसी बिभाग मे 99 पिरतीसत किसी में 98 पिरतीसत और किसी में 95 पिरतीसत अधिकारी और कर्मचारी को हिंदी का कार्यसादक ग्यानता हमें यह सोचना होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है यदि लोग हिंदी समझते हैं तो हिंदी में काम क्यों नहीं हो पाता क्या हमारे आंकडे ठीक हैं क्या सच्मु है या यह आकड़े केवल प्रोतसाहन भत्ता लेने के लिए ही है यदि हिंदी का पिरचार होना है और हिंदी में काम होना है तो हमें अच्छी तरह से हिंदी की जानकारी करनी होगी खास कर जब कानूनी काम और संसद का काम होता है हमें यह भी सोचना होगा की हम किस कारण से इस दिसामें पीछे रह गए हैं कहां पर हमें ध्यान नहीं दिया और उसे ठीक करने के उपाई भी सोचने होंगे हिंदी का पिरचार करते हुए हमें यह भी ध्यान में रखना होगा की दूसरी भासा बोलने बाले लोगों को यह अनुबब नहीं होना चाहिए की उनके उपर हिंदी जबरदस्ती थोपी जा रही है क्योंकि अगर उन्हें यह लगा तो बे बिरोद करेंगे जो काम हम प्यार से और समझा कर कर सकते हैं वह जबरदस्ती करने से नहीं हो पाएगा इस बात को अच्छी तरह से समझकर ही हमें हिंदी का पिरचार करना है साथ साथ हमें यह भी देखना है कि भारत जैसे बड़े देश जिसमें इतनी भासाएं बोली जाती हैं बहां यह भी आवसक है कि एक भासा ऐसी हो जिसे सब लोग समझें और जो पूरे देश को एक सूत्र में बांद सके हमने इसके लिए हिंदी को चुना है बने स्टॉप